नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आज मैं आपके सामने आया हूँ कुछ पढ़ाने नहीं, बस जो हमने पढ़ा उसी के बारे में बात करने और थोड़ी बहुत बातें कि भैया अब हमारा कल एग्ज़ाम होने वाला है, परसों एग्ज़ाम है और आने वाले एग्ज़ाम में हम लोग चीज़ों को कैसे टैकल करें। देखिए, सबसे पहले तो मेरे सामने जो एक समस्या आई पूरे कोर्स के दौरान, है ना, और ख़ासकर कुछ लास्ट वीक के अंदर, वो समस्या ये थी, सर बहुत घबरा रहे हैं, डर लग रहा है, एग्ज़ाम में क्या होगा पता नहीं। तो ये समस्याएं जो है हमारे सामने बहुत आ रही थी। तो देखिए, पहली बात तो मैं एक चीज़ बता देता हूँ, है ना, आपके सामने एक बहुत बेहतरीन कोट भी लिखा है, मैं थोड़ा सा साइड होके दिखा देता हूँ। You are stronger than you think. और ये कोई ऐसा नहीं किसी को मोटिवेशन देने के लिए, जो भी बात मैं बोलूंगा वो हर एक बात सच है, कोई ऐसा नहीं है कि हवाबाजी वाली बात है। मैं मानता हूं जितना आप अपने आप में सोचते हैं कि आपको नहीं आता या आप कुछ नहीं है, उससे ज्यादा आप कर चुके होते हैं। मेरे को भी कई बार ऐसा लगता है कि यार ये नहीं आता वो नहीं आता, लेकिन बस जब मैं ओवरऑल देखता हूं तो लगता है बहुत कुछ मैंने कर लिया है जीवन में, राइट। तो first of all I want to tell you that you are stronger than you think. जितना आप अपने बारे में सोचते हैं, मुझे लगता है उससे ज्यादा आप स्ट्रॉन्गर होते हैं। गाइज, हनुमान जी को आप जानते होंगे, है ना, उन्हें भी अपनी शक्तियों का एहसास नहीं था, उन्हें लोगों को याद दिलाना पड़ता था कि भाई हनुमान जी को कि वो कितने पावरफुल है, है ना। आपने एक सीन भी देखा था जिसमें उनको याद दिलाया गया और वो पूरा पर्वत संजीवनी उठा लाए थे उसके बाद, ठीक है। और मैं एक कैरेक्टर की और बात करूंगा दोस्तों, एक है ना रामायण में एक कैरेक्टर था बड़ा इंटरेस्टिंग, उसका नाम था बाली, है ना। अब मैं बाली का नाम क्यों ले रहा हूं, क्योंकि बाली भी जो है ना वो हमारे एग्जाम की तरह ही है। बाली क्या करता था, वो जिससे भी लड़ने जाता था उसकी 50% शक्ति ले लेता था, है ना, यानी 50% अपने ओपोनेंट को वो उसके सामने आते ही वीक कर देता था। ये एग्जाम भी कुछ ऐसा ही है बाली की तरह। जैसे ही हम, हम बड़ा अच्छा कर रहे होते हैं, लेकिन एग्जाम के आसपास आते ही क्या होता है, हमें एक डर फील होने लगता है। ये एग्जाम जो है ना, ये हमारी आधी शक्ति लगभग छीन लेता है। तो आपको क्या करना है, बस कि आपको इस एग्जाम को बाली नहीं बनने देना, है ना। आपको अपना जितना आपने आज तक सीखा है, चाहे यूट्यूब पर सीखा है, चाहे आप पेड बैच के स्टूडेंट हैं, तो बस इतना ध्यान रखिएगा कि इस एग्जाम को आपको पूरा जितना आप जानते हैं 100% वही आपको डिलीवर करना है। तो मेरी एक शुरू से रिक्वेस्ट है बस कि भैया जाइए, फोड़िए एग्जाम को, दिल से दीजिए, आपने बहुत अच्छी तैयारी की है और ये आपके लिए एक बहुत बड़ा, एक जीवन का बदल देने वाला एग्जाम होने वाला है। तो मैं चाहूँगा कि आप लगिए, डटिए, एकदम जुट जाइए इस एग्जाम में और बिलीव करिए जो मैंने कोट आपके सामने लिखा है, you are stronger than you think, ये बिल्कुल सौ प्रतिशत है। एग्जाम को बाली मत बनने दीजिएगा, वो आपकी शक्ति ना ले ले, ठीक है ना। आप अगर जो आप हैं, अगर आप उस लेवल पे परफॉर्म करके आएंगे तो आप डेफिनेटली एग्जाम में अच्छा करेंगे। तो मेरी रिक्वेस्ट है, अपने में विश्वास रखिए। देखिए, मोटिवेशन बाहर से कहीं से लेकर काम नहीं चलता, मोटिवेशन वही है जो आपको अंदर से मिलता है। एक बहुत फेमस कोट है, if an egg is break broken from outside force life ends, if an egg is broken from inside force life begins. तो आपको एक्सटर्नल मोटिवेशन से काम नहीं आएगा। अंडा कहते हैं ना, बाहर से फूटता है तो एक लाइफ खत्म हो जाती है, लेकिन वही अंडा अगर अंदर से फूटता है तो एक लाइफ का जन्म होता है। तो बड़ी बातें जो है वो अंदर विदिन से होती हैं। तो आप सेल्फ मोटिवेटेड फील करिए, अपने आप को अच्छा करने की कोशिश करिए। जैसा आपने किया अगर आप वैसा कर देंगे तो मुझे सौ प्रतिशत है आप एग्जाम अच्छा निकालेंगे। तो गाइज मेरी तरफ से जितने भी लोग इतने महीने से मेरे साथ जुड़े रहे है ना, उन्होंने अपना पूरा हार्ट एंड सोल दिया, सब लोगों को मेरी दिल से शुभकामनाएं हैं अपने आने वाले एग्जाम के लिए। पिछली बार काफ़ी अच्छा रिजल्ट रहा था, इस बार भी अच्छा रिजल्ट रहे। बेस्ट ऑफ लक है, ब्रेक अ लेग, अच्छा करें आप। और गाइज हमारे साथ जुड़ना ना भूलें, एनालिसिस रहेंगे जितने भी हमने ये काम करे हैं। अब उसका मैं अगर बोलूँ तो हमारा एनालिसिस भी होगा बिहार शिक्षक भर्ती का, उसके लिए भी आप हमारे साथ कनेक्ट रह सकते हैं। आठ तारीख से नौ तारीख, दस तारीख, जिस दिन भी आपका एग्जाम है, तो ये आपका एनालिसिस की डेट भी हमारी तरफ से दी गई है और कंप्लीट सॉल्यूशन आंसर्स की के साथ जो भी प्रॉबेबल आंसर्स होंगे उनको दिया जाएगा। तो आप एग्जाम देने के बाद भी हमारे साथ जुड़ना ना भूलें। और मैं तो बार-बार बोलता हूँ, सिर्फ एग्जाम के लिए पढ़ाई मत करिए, पढ़ाई आप कंटिन्यू रखिएगा, है ना। तो मेरी तरफ से अगेन बेस्ट ऑफ लक है। Thank you so much for watching this video. My name is deepak. Bye bye everyone. Thank you everyone.